Hey guys, welcome back to Motor Wheelz. भाई आज हम बात करने वाले हैं अपने XUV700 के बारे में। सेवन डबल ओ की प्राइस वगैरह की बात करें तो भाई अपना चौदह लाख दो हज़ार से स्टार्ट होता है और अप टू जो आता है छब्बीस लाख सत्तावन हज़ार जो आता है उसका ex-showroom जाता है, ठीक है। तो अभी हमारे जो आप फ्रेम में देख रहे हो भाई ये AX7 जो अपना ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जो है अपना luxury pack के साथ में है, यानी कि अगर वेरिएंट की बात करें तो AX7 जो है अपना luxury pack वाला है, ठीक है। और ये अगर ट्रांसमिशन की बात करें तो अपना ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, पेट्रोल में है फ्यूल टाइप, ठीक है। तो उसी के बारे में पूरी डिटेल स्पेसिफिकेशन हम बताने वाले हैं कि इसमें आप अगर इस गाड़ी को प्लान कर रहे हो तो उसमें क्या क्या आपको मतलब स्पेसिफिकेशन मिल जाती है, ठीक है, इंजन किस तरह का है और अपने जो फीचर्स वगैरह के बारे में हम इसमें डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले इसके इंजन वगैरह की बात कर लेते हैं। अगर आप XUV700 प्लान कर रहे हो तो इसमें कौन कौन से आपको इंजन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। टू लीटर का पेट्रोल आता है, सेकंड जो आता है टू पॉइंट टू लीटर का आपका डीजल इंजन आता है। अगर यहाँ पे पेट्रोल के हम पावर मतलब पावर वगैरह की बात करें तो, तो तकरीबन दो सौ पी एस और तकरीबन तीन सौ अस्सी एन एम का जो आपको टॉर्क देखने को मिल जाता है अपने पेट्रोल के साथ में। और अगर डीजल में जाते हैं जो कि 2.2 लीटर का आपका जो डीजल आता है तो दो ट्यूनिंग आपको देखने को मिल जाती है। सबसे पहले जो आता है आपका एम एक्स जो ट्रिम आता है उसमें जो आपको पावर फिगर मिलता है एक सौ छप्पन पी एस और तकरीबन तीन सौ साठ एन एम का टॉर्क मिल जाता है। सेकंड जो आता है जो कि आपका एक सौ पचासी पी एस और तकरीबन चार सौ पचास एन एम का जो टॉर्क आ जाता है जो कि आपका एक्स ए एक्स वाला जो ट्रिम आता है जो कि Adrenox वाला है, ठीक है। तो ये कुछ आपको जो पावर फिगर आपको देखने को मिल जाती है। सर जैसे कि अभी हम जो अपना ए एक्स सेवन डबल ओ के बारे में बात करने वाले हैं, यानी Adrenox वाला जो अपना वेरिएंट है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि अपना luxury pack है। तो इसके पावर फिगर की बात कर लेते हैं भाई, इसमें आपका जो टू लीटर का आपको जो इंजन मिल जाता है इसकी पावर फिगर क्या है। जैसे कि आपको स्टार्टिंग बताया था जो आपका पेट्रोल वाला जो इंजन है उस पर तकरीबन एक सौ सत्तानवे बी एच पी और तीन सौ अस्सी एन एम का जो टॉर्क आपको देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरह से आपको इंजन है, ये आपका टर्बो चार्ज वाला इंजन है, देख लो आपका, ठीक है। और फोर सिलेंडर इंजन है, कुछ आपको इस तरह से इंजन देखने को मिल जाता है, ठीक है। सो ये आप पूरी चीज़ें देख सकते हो, काफ़ी क्लीन आपका लग रहा है और काफ़ी अच्छी आप डैम्पिंग वगैरह देख सकते हो, इंसुलेशन वगैरह काफ़ी सही है। और इसमें अगर एनवीएच लेवल की बात करें यार, अगर एज़ पर दी मतलब कि अगर कस्टमर फीडबैक की बात करें, ठीक है, तो काफ़ी मतलब साइलेंट है। अभी हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से कि फ्रंट में आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है। सबसे पहले यहाँ पर यहाँ पे देखें तो आपको कुछ इस तरह से आपको जो हेडलैम्प का सेटअप आपको देखने को मिल जाता है, ये आपको एल ई डी मिलेगा कंप्लीटली और यहाँ पे आपको जो है डी आर एल्स हो जाते हैं जो कि एल शेप में दिए गए हैं, ठीक है। और थोड़ा सा साइड में आते हैं तो अगर यहाँ पे इसके अगर ग्रिल वगैरह की बात करें तो आपको यहाँ पे क्रोम ट्रीटमेंट वगैरह देखने को मिल जाएगा, पियानो ब्लैक फिनिशिंग वगैरह देखने को मिल जाती है और न्यू आपको महिंद्रा का लोगो वगैरह देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और सेम आपका हेडलैम्प वगैरह। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे जो है फॉग लैम्प वगैरह भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे तो एयर कटिंग के लिए आपको जो एयर डैम वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये आपकी जो है सेकेंडरी ग्रिल दी गई है और आप अप्रोच एंगल चेक कर सकते हैं तो गाड़ी कुछ इस तरह से आपको जो अप्रोच एंगल वगैरह देखने को मिल जाता है और ये आपका सिल्वर कलर की जो है स्किड प्लेट वगैरह आपको दी गई है। तो कुछ गाड़ी का जो आपका फ्रंट प्रोफाइल हो जाता है AX7 जो अपना luxury pack का, ठीक है, जो कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में है। अभी आ जाता है इसके साइड प्रोफाइल पे कि आपको साइड में क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके टायर से। टायर सेक्शन की हम बात करें तो दो सौ पैंतीस बाई साठ जो है आपको टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है और 18 इंचेस के आपको जो यहाँ पे अलॉय देखने को मिल जाते हैं और ये आपके जो है डायमंड कट अलॉय है। और अगर इसी के साथ में अगर व्हील आर्चेस पे देखें तो आपको कंप्लीट आपको क्लैडिंग वगैरह देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे अगर फुट रेस्ट वगैरह की बात करें तो वो आपका एसेसरीज का पार्ट है जो कि कस्टमर ने एसेसरीज वगैरह में लगवाया है। और 360 कैमरा जो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, आपको मतलब कि फ्रंट में जो कैमरा देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको अडास वगैरह भी देखने को मिल जाएगा और अडास का जो कैमरा है सेंसर वगैरह जो है वहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है।
और इसी के बाद हम यहाँ पे साइड में फिर से आ जाते हैं। तो साइड में जैसे मैं बताया था 360 कैमरा मिल जाते हैं। ओ पे आपको जो साइड इंडिकेटर की आपको प्लेसिंग वगैरह देखने को मिल जाती है और कुछ इस तरह से आपको जो है यहाँ पे रूफ रेल्स वगैरह आपको दी गई है। और यहाँ पे अगर डोर हैंडल्स वगैरह की बात करें तो कुछ आप देखते हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे डोर हैंडल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अभी अगर यहाँ पे इसके व्हील बेस वगैरह की बात करें, यानी ये जो आपका एरिया है तकरीबन आपको सत्ताईस सौ पचास एमएम का आपको व्हील बेस देखने को मिल जाता है। और यहीं पर ऐसे ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो तकरीबन आपको दो सौ एमएम की जो है आपको ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह गाड़ी में आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ में इसे फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको 60 लीटर का आपको जो है फ्यूल टैंक आपको देखने को मिल जाता है। अभी यहाँ पे अगर इसके ब्रेक्स वगैरह की बात करें तो दोनों ही आपको जो है डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं, आगे आपको वेंटिलेटेड और पीछे जो आपको सॉलिड डिस्क आपको देखने को मिल जाता है। अभी आ जाता है इसके रियर प्रोफाइल में, रियर में आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है। सबसे पहले हम देखेंगे तो आपको यहाँ पे शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाता है, आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर देखने को मिल जाते हैं, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प देखने को मिल जाता है, आपको रियर शील्ड पे वाइपर वॉशर डिफॉगर वगैरह जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। और कुछ इस तरह से आपको जो है एलईडी आपको टेल लैंप वगैरह और XUV700 की बैजिंग और ये आपका जो है आपका ax7 जो है आपका वेरिएंट वगैरह जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे इसके लोगों की बात करें तो वही आपको न्यू लोगो और आपको जो है यहाँ पे रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको पार्किंग सेंसर बोलेंगे तो आपको सिर्फ दो ही पार्किंग सेंसर मिलते हैं। अगर तीन या चार मिल जाते तो ज़्यादा अच्छा था, जस्ट बिकॉज यहाँ पे लग रहा है ऐसा कि कॉस्ट कटिंग की गई है। बिकॉज अगर से ऑन रोड प्राइस की बात करें तो क्या होगा साढ़े उनतीस से तीस लाख के आसपास जो है इसका ऑन रोड प्राइस आपका जाता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे तीन या चार पार्किंग सेंसर मिलते तो वो काफ़ी सही हो जाते, बट यहाँ पे जो है दो ही दे रहे हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एसेसरीज का पार्ट है, ठीक है, जो स्किड प्लेट वगैरह है। अभी इसमें अगर हम बूट वगैरह की बात करें तो आप देख लो, बूट तो ऑब्वियस सी बात है जो अपने <laughs> अगर हम बात करें यहाँ सेवन सीटर्स की बात करें तो वहाँ पे बूट वगैरह कुछ इशू जरूर आते हैं। तो यहाँ पे आप देख लो कुछ इस तरह से आपको बूट वगैरह देख रहे हो, ना के बराबर है। अगर वैसे लीटर में बात करें 240 लीटर के आसपास जो आपका बूट स्पेस हो जाता है। बट ये है कि अगर आप चार लोग या पाँच लोग ड्राइव कर रहे हो, छः लोग भी ड्राइव कर रहे हो तो उसको आप तो रिक्लाइन करके उसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपका बूट स्पेस वगैरह हो जाता है। यहाँ पे आपको पूरे क्लैडिंग वगैरह तो देखने को मिल जाती है और यहाँ से आप ग्रैब हैंडल वगैरह लेकर के ग्रैब हैंडल वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो ये आपका पूरा रियर प्रोफाइल हो जाता है, ठीक है। सो अभी आ जाते हैं इसकी रियर सीट कंफर्ट वगैरह की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो आप अगर रियर सीट देखो तो यार कुछ इस तरह से आपको जो है रियर सीट्स वगैरह आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। और यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाता है, दोनों आपको जो है हेडरेस्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। तीसरा हेडरेस्ट दिया है बट वो ना के बराबर है, मतलब कि दो ही आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाते हैं। और जैसे बताया था सेंटर आर्मरेस्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। अभी यहाँ पे ना जैसे कि बताया था कि इसका जो व्हील बेस है तकरीबन आपका सत्ताईस सौ पचास एम के आसपास का है। एक बार ना इसका सिटिंग कंफर्ट चेक कर लेते हैं। तो ये देख लो यार, ये मेरी ना कंफर्टेबल ड्राइविंग पोजीशन है जो कि मैं करता हूँ। मेरी हाइट जो है कंप्लीट सिक्स फीट है, तो अगर सिक्स फीट वाला बंदा ड्राइव करता है तो इससे मतलब आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितना आपको नी या लेग रूम मिलेगा, ठीक है।
सेकेंड रो में देख लो, इतना अच्छा ये काफ़ी सही मुझे नी रूम मिल रहा है, हेड रूम नो डाउट काफ़ी सही है, ठीक है, और थाई सपोर्ट भी ठीक ठाक है। और अगर सिक्स अगर थर्ड रो की बात करें तो थर्ड रो में भी सफिशिएंट स्पेस मिल जाता है। अगर आपकी हाइट फाइव एट फाइव नाइन है तो आप एडजस्ट करो, सिक्स फीट या सिक्स फीट से ऊपर है तो थोड़ा सा आपके लिए जो अनकंफर्टेबल हो सकती है चीज़ें, ठीक है। अभी यहाँ पे सेकंड रो की बात करें तो आपको एसी के वेंट्स वगैरह देखने मिल जाते हैं, यहाँ पे सेलफोन वगैरह रखने के लिए स्पेस देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे जो है चार्जिंग वगैरह आपको सी टैप देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे जब थ्रो वगैरह देखेंगे तो वो आपको जो है वाइट थ्रो मिलता है लाइट का, ठीक है। तो ये कुछ आपका, और यहाँ पे जो आपका एसी है वो डुअल जोन दिया गया है, तो काफ़ी सही है। सो, अभी हम बात कर लेते हैं कैबिन वगैरह की, और कैबिन वगैरह के साथ में आप देख सकते हो यार यहाँ पे मेमोरी सीट्स वगैरह मिल जाती है, पावर सीट्स जो मिलती है तो आपको तीन मेमोरी फंक्शंस वगैरह देखने को मिल जाते हैं, वन टू थ्री, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग आप जो इसे एडजस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे डोर वगैरह की बात कर लेते हैं, डोर वगैरह देखेंगे। सो आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक आपको जो है ट्रीटमेंट आपको देखने को मिल जाता है, चारों पांचों जो है चारों जो आपको पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक वगैरह देखने। और ये आप देखेंगे तो डोर हैंडल्स वगैरह जो है आपको यहाँ पे डोर लॉक वगैरह जो है आपको सिल्वर फिनिश में दिया है, ठीक है। अगेन ये आपका जो ग्रैब हैंडल है पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ में दिया है, और यहाँ पे ईजिली आपकी जो वन लीटर की बोतल आ जाती है। ट्वेल्व स्पीकर का सेटअप मिल जाता है। और अगर यहाँ पे हम इसके ऑडियो आउटपुट की बात करें तो एज पर कस्टमर फीडबैक हम देखें तो काफ़ी अच्छा मतलब सूदिंग वॉइस है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। और अगर लॉन्ग ट्रिप वगैरह प्लान करें तो काफ़ी अच्छा जो है आपका म्यूज़िक वगैरह का आउटपुट हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आपको थ्री आपको जो है मेमोरी सीट्स वगैरह देखने को मिल जाती है। अगर आप घर में दो तीन लोग हैं या फिर आप अपने अकॉर्डिंग जैसे दो तीन मतलब एक दो तीन तरह से जो है इसे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो जाती है। अभी हम बात कर लेते हैं कैबिन वगैरह में आपको क्या क्या सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। ओके, सो अगर यहाँ पे कीज़ वगैरह की बात करें तो कीज़ वगैरह देख लो, एज नॉर्मल जो जो इनकी जो कीज़ आती है महिंद्रा की, वही आपको जो है कीज़ वगैरह देखने को मिलती है। ये आपका फ्लैप प्लस आपको जो है रिमोट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, लॉक अनलॉक और लॉन्ग प्रेस के साथ जो है बूट की ओपनिंग वगैरह देखने को मिल जाती है। और दोनों ही आपको जो है रिमोट कीज़ वगैरह देखने को मिल जाएगी और बैक में जो आपको महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है, ठीक है। ओके, सो अगर यहाँ पे स्टीयरिंग वगैरह की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो तो आपको यहाँ पे टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों मिल जाता है, ठीक है। और मल्टी फंक्शनैलिटी के साथ में आपको जो स्टीयरिंग मिलता है, डी कट स्टीयरिंग है। यहाँ पे महिंद्रा का आपको लोगो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे सारे आपको जो ऑडियो के कंट्रोल्स वगैरह देखने को मिल जाता है, वॉइस कमांड वगैरह देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ में फ़ोन डिस्कनेक्ट कनेक्ट वगैरह करना, वॉल्यूम अप डाउन जो है वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल वगैरह देखने को मिल जाता है, प्लस आपको जो है जैसे कि इसमें आपका जो है लग्जरी पैक साथ में आपको एडास वगैरह भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपका जो है ये अडास का बटन, ये क्रूज़ का है और ये आपका अडास का आ जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, ऑटो इमरजेंसी ब्रेकिंग मिल जाता है, लेन कीप असिस्ट मिल जाता है, स्मार्ट पायलो स्मार्ट पायलट असिस्ट मिल जाता है, आपको हाई बीम असिस्ट मिल जाता है, ट्रैफिक साइन रिकग्नाइजेशन मिल जाता है, ठीक है। तो ये कुछ आपको जो आपका एडास के सारे फीचर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखें व्हीकल इन्फो में जाते हैं तो यहाँ पे आपको जो है टीपीएमएस जो टायर प्रेशर मॉनिटरिंग वगैरह भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो सारे आपको जो है काफ़ी, अगर हम बात करें तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे अगर टच का रिस्पॉन्स देखें तो कुछ इस तरह से टच का रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलता है। अब देखो टच का रिस्पॉन्स वगैरह बात करें, कुछ यहाँ पे फीडबैक कस्टमर से मिलता है, जैसे हमने और भी इसके रिव्यू वगैरह किए हैं तो वहाँ पे उनको थोड़ा सा लैग मिलता है, बट यहाँ पे आ, हमारे आकाश भाई की जो गाड़ी है उनको कुछ भी यहाँ पे लैग वगैरह देखने को मिलता है। आप यहाँ पे स्मूथनेस चेक कर सकते हो, कुछ इस तरह से आपको स्मूथनेस वगैरह आपको देखने को मिल रही है। बट यहाँ पे अगर आप फिर भी आप सफारीज वगैरह से कंपेयर करते हैं तो सफारी वगैरह में क्या है ना, आप उसका कैमरा वगैरह देखेंगे तो काफ़ी अच्छा कैमरा बाकी यहाँ पे मैं आपको कैमरा चेक करा देता हूँ। तो कैमरे की क्वालिटी कुछ आपको इस तरह से दिखती है और छोटी सी आपको स्क्रीन दिखेगी, जहाँ पे अगर आप सफारी वगैरह से या फिर नेक्सॉन वगैरह में जो भी न्यू फीचर आया कैमरा का थ्री कैमरा, वहाँ पे चेक करते हैं तो काफ़ी आपको जो है ना वाइड स्क्रीन में दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो छोटी सी स्क्रीन में दिख रहा है, बट वहाँ पे आपको 12.5 इंचेस में काफ़ी बड़ी स्क्रीन में आपको दिखता है, ठीक है। साथ ही साथ में अब यहाँ पे देखें तो कुछ आपको इतना जो है इसमें ओके, यहाँ से आपका फुल स्क्रीन हो जाता है और यहाँ पे आपको साइड का वगैरह जो है व्यू वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पे एक देखें तो यहाँ पे आपका ब्लाइंड व्यू मिरर वगैरह भी आपको फीचर देखने मिल जाता है। यहाँ पे आप देखें जिस तरह का मैं जो इंडिकेटर करूँगा जिस साइड का, तो वहाँ का आपको जो है व्यू वगैरह आपको देखने को मिल जाता है स्क्रीन में, ठीक है। सिमिलरली अगर आप फीचर्स की बात करें तो ये आपको सफारी वगैरह में देखने को भी मिल जाता है, ठीक है। बट वहाँ में देखेंगे तो काफ़ी मतलब वो जो आपकी इस स्क्रीन में आपको व्यू दिखता है काफ़ी ज़्यादा वाइड हो जाता है, ठीक है। बट हालांकि ये थोड़ा सा उससे पहले आया था तो वहाँ पर ये जो फीचर था काफ़ी उस वक्त डिमांड में था, मतलब अभी भी डिमांड में है और अभी जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है एड ऑन भी हो चुके हैं, ठीक है। और यहीं पे इसके ट्रांसमिशन वगैरह की बात करें तो फिलहाल ये जो अपने ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में इसमें आपको मैनुअल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऑटो आपको होल्ड वगैरह देखने को मिल जाता है, पावर ब्रेक वगैरह आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको जो है वायरलेस चार्जिंग आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आप देखें तो आपको यूएसबी के सारे पोर्ट वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको यूटिलिटी का स्पेस भी देखने को मिल जाता है और ये जो है काफ़ी अच्छा जो है आपका ये नॉब वगैरह फीचर्स हो जाता है, यानी कि अगर यहाँ पे आपको वाइल्ड ड्राइविंग में काफ़ी स्पीड में आप ड्राइव करें तो यहाँ से आप जो है फ़ोन वगैरह पिक वगैरह करने के लिए इस नॉब का यूज़ वगैरह कर सकते हैं, म्यूज़िक वगैरह मतलब इस हाई और स्लो वगैरह करने के लिए ऑडियो वगैरह, ठीक है। आर्मरेस्ट के नीचे भी आपको यूटिलिटी का स्पेस देखने को मिल जाता है और ये आपका जो है कूल्ड है, ठीक है। और साथ ही साथ में यहाँ पे देखें तो अपना कीज़ वगैरह का रखने के लिए आपको स्पेस वगैरह दिया गया है, ठीक है। तो ये मतलब दोनों ही लोग यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी वाइड आपको जो है आर्मरेस्ट वगैरह दिया है। और यहीं पे आ जाते हैं इसके सन वाइज़र पे, तो यहाँ पे आपको कोई भी आपको मिरर वगैरह नहीं दिया गया है, वैनिटी मिरर वगैरह। और यहाँ पे स्पीकर दिया है, स्पीकर सेटअप आपको, माइक का सेटअप आपको यहाँ मिल जाता है, वाइट थ्रू देखने को मिल जाता है, ठीक है। जैसे आप इसका फ्लिप वगैरह ऑन करते हैं, यहाँ से फ्लिप करते हैं तो ये आपकी लाइट वगैरह जल जाती है, ठीक है। तो काफ़ी सही फीचर हो जाता है और स्पीकर वगैरह जो है सराउंडिंग स्पीकर से आपको सेटअप वगैरह देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी सही ऑडियो जो है काफ़ी सही आती है। और यहाँ पे जैसा कि सारे जो इंडियंस को सबसे अच्छी जो पसंद आती है यहाँ पे मून रूफ, तो ये आपको पूरा देखें पैनोरामिक आपको सनरूफ दी गई है। तो अब मैं इसको अगर देखूँ तो ये आप देख सकते हैं, सो ये आपका जो है सनरूफ और काफ़ी वाइड मतलब बोले काफ़ी अच्छी सनरूफ है, देख सकते हो। ओके, तो काफ़ी रूमी एरिया आपका हो जाता है, ठीक है। सो ये आपका सनरूफ हो जाती है। अब मैं इसको करता हूँ क्लोज। ओके, तो ये सारा आपको पूरा कंप्लीटली आपको कैबिन वगैरह देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखें तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा मैं ड्रॉबैक बोले या कुछ भी बोल सकते हो कि आपने अगर 30 लाख रुपए इस गाड़ी के लिए दे रहे हैं, बट आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको ना मैनुअली आपको जो ना आई वी आर देखने को मिलता है। एटलीस्ट यार इस चीज़ को तो यार आपको ऑटोमेटिक देना चाहिए। अगर आप कोई सब फोर फोर मीटर की गाड़ी लेते हो, नेक्सॉन वगैरह की बात भी करें तो वहाँ पे भी ना आपको ना ऑटोमेटिक मिल जाता है, बट यहाँ पे आपको जो है मैनुअली दिया गया। तो इस चीज़ में महिंद्रा को थोड़ा सोचना चाहिए कि एटलीस्ट इतनी महंगी गाड़ी में अगर कस्टमर इतना पैसा दे रहा है तो वो चीज़ आपको ना एटलीस्ट ऑटोमेटिक देनी चाहिए, ठीक है। सो अगर यहाँ पे हम सेफ्टी वगैरह की बात करें तो इसमें आपको स्पीड सेंसिंग ऑटो डोर मिल जाता है, आइसोफिक्स आपको ब्लाइंड स्पॉट मिरर जो आपको मैंने ऑलरेडी दिखाया था, जिसमें आप इंडिकेटर वैसे जैसे भी करते हैं तो आपको वहीं का व्यू आपको देखने मिल जाता है, थ्री सिक्सटी व्यू कैमरा देखने मिल जाता है। अगर एयरबैग्स की बात करें तो सेवन एयरबैग्स आपको देखने मिल जाता है, ड्राइवर पैसेंजर आपका साइड कर्टन्स वगैरह देखने मिल जाता है, टीपीएमएस आपको दिखाया था जो कि आपका सेफ्टी फीचर्स में ही आता है। साथ ही साथ में बात करें इसमें एबीएस और सेंट्रल लॉकिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, चाइल्ड सेफ्टी लॉक वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो कुछ आपको ये आपको सेफ्टी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, साथ ही साथ में एडास वगैरह तो आपको दिखाई देता है कि एडास में क्या क्या आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये कंप्लीट हमारा जो है ना इस गाड़ी का पूरा रिव्यू हो जाता है, जिसमें आपको यहाँ पे पावर फिगर वगैरह भी बता दी और साथ ही साथ में क्या क्या आपको सेफ्टी फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। सो फाइनली ये थी कंप्लीट डिटेल और स्पेसिफिकेशन आपके XUV700 के जो वेरिएंट की बात करें, AX7 जो है अपना लग्जरी पैक वाला आ जाता है और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। तो सारे फीचर्स वगैरह आपको दिखा दिया। और इसका जो प्राइस वगैरह की बात करें तो इसका ex-showroom जो प्राइस है चौबीस लाख बहत्तर हज़ार जैसा ex-showroom हो जाता है। और ऑन रोड की बात करें तकरीबन आपको ऑन रोड में सारे इंश्योरेंस वगैरह लेने के बाद में तकरीबन साढ़े उनतीस लाख के आसपास जो है इसका ऑन रोड प्राइस मिल जाता है, ठीक है। अभी इसके हम कॉम्पिटिटर वगैरह की बात करें तो इसमें आपको सफारी वगैरह भी देखने को मिल जाती है, एम जी हेक्टर वगैरह हो गई, इन्विक्टो वगैरह भी इसकी जो है कॉम्पिटिटर में आ जाते हैं। तो अगर इस गाड़ी को आप लेना चाहते हो तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगी आपकी वीडियो, और आपके कोई फ्रेंड वगैरह देख रहे हैं तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हो। बाकी अगर कंपैरिजन वगैरह चाहते हो इस वीडियो का तो हमें बता देना, तो हम सफारी और इसका जो है कंपैरिजन वगैरह लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ओके, साथ ही साथ में ना ये जो गाड़ी है ना तकरीबन तैंतीस सौ किलोमीटर के आसपास जो है ना ड्रिवन है, ठीक है। और इसका ना हमने ओनरशिप रिव्यू भी शेयर किया, जो उनके ओनर से सारी चीज़ें बात की, प्रोज एंड कॉन्स के बारे में पूरा डिस्कस किया, क्या पॉजिटिव चीज़ है, क्या इसमें अच्छी चीज़ें हैं, क्या बेकार चीज़ है, किस तरह से क्रूज़ वगैरह इसमें और एडास वगैरह काम करता है। तो अगर इसका आप ओनरशिप रिव्यू देखना चाहते हैं तो इसका डिस्क्रिप्शन में जाके इसी सारी डिटेल्स वगैरह वीडियो वगैरह जाके देख सकते हैं, ठीक है। और फिलहाल इस वीडियो में इतने ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और आपके फ्रेंड जो भी जो है ई एक्स सेवन जो लग्जरी पैक वगैरह देख रहे हैं तो उनके साथ जो है वीडियो शेयर भी कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, stay safe, be healthy, be safe, thank you.